Good morning everyone, welcome back to the channel. आज है नाइन्थ सितंबर और आज के करंट अफेयर हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक शॉर्ट न्यूज़ के साथ। अभी क्या हुआ है, इसराइल के कुछ साइंटिस्ट हैं, उन्होंने ह्यूमन एम्ब्रायोज का कंप्लीट सिंथेटिक मॉडल बनाया है using stem cells grown in a laboratory. ऐसे स्टेम सेल्स जो लेबोरेटरी में बने थे उनके ज़रिए एक synthetic model of human embryos ये क्रिएट किया है। सिंथेटिक एम्ब्रायोज इन्हें नर्चर किया जाता है आउटसाइड द वॉम्ब, जो गर्भ होता है उससे बाहर इनको नर्चर किया जाता है और ये 14 डेज़ अपने डेवलपमेंट के 14 दिनों तक सर्वाइव करते हैं। इसी बीच में इनको गर्भ में इंस्टॉल कर दिया जाता है, वॉम्ब में इंस्टॉल कर दिया जाता है। ठीक है, तो ऐसा पहली बार हुआ है जब साइंटिस्ट ने ये भी कर दिखाया है। ठीक है, complete synthetic model of human embryos बनाया है। क्वेश्चंस पर आते हैं। Exercise bright star 23 will be organised in which country? तो ये हमने देखा भी था, इसको इजिप्ट में ऑर्गेनाइज किया गया है। भारत की तरफ से इंडियन नेवी ने पार्ट लिया है और इंडियन नेवी का जो कि I N S Sumedha जो है ये गई है वहाँ पर पार्ट लेने के लिए एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 में। ठीक है, ये एक multinational tri services military exercise है जिसमें लगभग 34 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं। It is the largest ever joint military exercise in the Middle East and North Africa region. अब नेवी एक्सरसाइज यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं कुछ। तो वरुण जो है ये इंडिया और फ्रांस के बीच होती है, JIMEX India Japan, SLINEX India Sri Lanka, SIMBEX India Singapore, SITMEX India Singapore India Thailand, AUSINDEX Australia और इंडिया, खूबकड़ एक्सरसाइज इंडिया और UK, Bongo Sagar India Bangladesh, Naseem Al Bahr India Oman, Zair Al Bahr India Qatar और समुद्र शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया के बीच कंडक्ट होती है। Street child world cup will be held in which city? तो स्ट्रीट चाइल्ड वर्ल्ड कप इसको चेन्नई में कंडक्ट किया जाएगा। Street twenty a world cup cricket exclusively for street children Chennai में होगा पहली बार। इसमें पंद्रह कंट्रीज से स्ट्रीट चिल्ड्रन पार्टिसिपेट करेंगे, जैसे कि यूके, ब्राज़ील, हंगरी एट्सेट्रा। ठीक है, नेक्स्ट अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्रिकेट टूर्नामेंट के चैंपियंस देख लेते हैं। आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 में चैंपियन था England, runner up New Zealand, host English England और Wales. ICC cricket T twenty world cup की बात करें तो इंग्लैंड चैंपियन था, पाकिस्तान रनर अप था और होस्ट था इसमें ऑस्ट्रेलिया। फिर आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप में ऑस्ट्रेलिया चैंपियन था, रनर अप इंडिया और होस्ट था इंग्लैंड। एशिया कप 2022 में श्रीलंका जीता था, पाकिस्तान रनर अप और होस्ट यूएई। और इसके अलावा आईपीएल 2023 सीएसके जीती है, गुजरात टाइटंस इसमें रनर अप था।
North East India festival held in which country? North East India festival Italy में ये हुआ, मिलान इटली में, और इसमें Senhri folk and cultural troupe of Mizoram इसने पार्टिसिपेट किया है। ये ट्रूप जो गया है ये शोकेस करेगा इसमें the rich and vibrant culture, traditions and music of Mizo people. Mizoram troupe is the only cultural troupe in the North East to take part in the festival. तो नाम तो है इसका नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल, लेकिन नॉर्थ ईस्ट से सिर्फ मिजोरम का ट्रूप इसी ने इसमें कल्चरल ट्रूप के रूप में पार्टिसिपेट किया है। यहाँ पर कुछ फेस्टिवल्स रिवाइज कर लेते हैं, काफ़ी दिनों बाद हम ये कर रहे हैं। चलिए, मांडू फेस्टिवल एमपी का है, बेलम केव्स आंध्र प्रदेश, लाई हरोबा मणिपुर का, Buxa bird festival West Bengal, Zo Kutpui ये है मिजोरम का, धनु जात्रा उड़ीसा का, माधवपुर मेला Gujarat, Modhera dance festival Gujarat, chariot festival Tamil Nadu का है। फिर करावली फेस्टिवल कर्नाटका का, माघ बिहू असम, जल्लीकट्टू मदुरई तमिलनाडु में सेलिब्रेट होता है, चापचारकूट मिजोरम, इनोवेशन फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश, नगोबा जात्रा तेलंगाना, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला हरियाणा, कलागोड़ा आर्ट फेस्टिवल मुंबई और कोणार्क डांस फेस्टिवल उड़ीसा में सेलिब्रेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Amazon India has signed a pact with how many states to empower PWDs? कितने स्टेट्स में पीडब्ल्यूडीज़ को एम्पावर करने के लिए अमेजन इंडिया ने साइन, पैक्ट साइन किया है, कितने स्टेट्स के साथ में? तो ये पांच स्टेट्स हैं जिनके साथ ये एमओयू साइन हुआ है, पैक्ट साइन हुआ है। ये पांच स्टेट कौन से हैं? हरियाणा, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका और तमिलनाडु। 2026 तक के लिए एमओयू किया गया है। एम है इसका to provide skilling and employment opportunities to PWD candidates in the five states. ठीक है, PWD persons with disability. Which state announced to give OBC certificate to those who have Nizam era documents? ऐसे लोग जिनके पास निज़ाम एरा के डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं वो अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाकर ओबीसी का सर्टिफिकेट ले सकते हैं। ये अनाउंस किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। और ओबीसी में भी कौन सा कुनबी कास्ट सर्टिफिकेट दिया जाएगा ऐसे सभी मराठास को from Marathwada who possess Nizam era document. ये जो कुनबी कम्युनिटी है महाराष्ट्र में, ये एसोसिएटेड है एग्रीकल्चर के साथ and is grouped under the other backward classes category. और इसके लिए गवर्नमेंट ने फाइव मेंबर्स कमेटी भी बनाई है under retired justice Sandeep Shinde. ये जो कमेटी है ये रिकमेंड करे कि किस तरह से प्रोसीजर रहना चाहिए to verify the old documents. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर महाराष्ट्र के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। तो इसमें पहला है कैपिटल कौन सी है? मुंबई। सीएम है एकनाथ शिंदे, गवर्नर है रमेश बैस। महाराष्ट्र पहला स्टेट है जिसने दिव्यांग डिपार्टमेंट सेटअप किया है। दही हांडी महाराष्ट्र का ऑफिशियल स्पोर्ट है। महाराष्ट्र ने एक लोन स्कीम को स्टार्ट किया है जिसका नाम है जिव्हाला। हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है कोंकण रेलवे का। छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय का रीस्टोरेशन प्रोजेक्ट जो था इसको यूनेस्कोज एशिया पैसिफिक अवार्ड दिया गया है। महाराष्ट्र ने T twenty Syed Mushtaq Ali trophy 2022 की जीती थी। India's first migration monitoring.
सिस्टम इसको मुंबई में इनॉग्रेट किया गया। One zero eighth India science congress Nagpur Maharashtra में हुई। पहला वर्ल्ड का लार्जेस्ट और यूनिक दिव्यांग पार्क अनुभूति इंक्लूसिव पार्क नाग, नागपुर में सेटअप किया गया। नागपुर इतवारी स्टेशन, इसका नाम चेंज करके नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी स्टेशन किया गया है। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स इसमें टॉप किया है महाराष्ट्र ने। Who is the official sponsor of Indian contingent for Asian Games 2023? A, uh, not 2023, it is 2022. अब यहाँ पर 2022 क्यों है? क्योंकि अभी तो 23 चल रहा है। ये इसलिए है क्योंकि कोविड की वजह से ये गेम्स पोस्टपोन हो गए थे, तो 22 वाले गेम अभी हम कर रहे हैं, ठीक है। और इनमें जो इंडियन कंटिजेंट जाने वाला है इसका ऑफिशियल स्पॉन्सर रखा गया है अमूल को। नाइनटीन्थ एशियन गेम होंगे ये हांगझोउ चाइना में। Official sponsor of Indian contingent ये है अमूल। एशियन गेम्स जो है मल्टी स्पोर्ट इवेंट है जो कि हर चार साल में होता है। ऑल ओवर एशिया के जो एथलीट्स हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। नाइनटीन्थ एशियन गेम्स हांगझोउ में होने वाले हैं और कोविड की वजह से पोस्टपोन हो गए थे। अमूल की बात करें तो ये लार्जेस्ट डेयरी कोऑपरेटिव है in the world and the largest producer of milk in India. अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। आईपीएल 2023 इसका स्पॉन्सर था टाटा। वुमेन आईपीएल 2023 इसका भी है टाटा। वर्ल्ड कप 2023 का स्पॉन्सर कौन है? मास्टर कार्ड। और इसके साथ कुछ और भी पार्टनर्स हैं जैसे कि M R F tyres, booking dot com, Aramco और एमिरेट्स। फिर एडटेक मेजर बायजूस, ये 2022 फीफा वर्ल्ड कप का ऑफिशियल स्पॉन्सर बना था। Fifth Khelo India youth games हुए कहाँ पर? भोपाल एमपी में हुए। प्रिंसिपल स्पॉन्सर इसका एसबीआई था, powered by sports for all. फिर एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की बात करें तो ये थाईलैंड में हुए और इसका मैस्कॉट था the Hanuman. Three day climate resilient workshop held in which city? ये वर्कशॉप हुई हैदराबाद में, ऑप्शन बी करेक्ट है। G twenty technical workshop on climate resilient agriculture Hyderabad में कंक्लूड हुई, जिसमें फोकस किया गया on research, technology development and policies for climate resilient agriculture. वही सिंपल सी चीज़ें हैं। One world one sun one grid conference held in which state और यूटी? ये जो कॉन्फ्रेंस है हुई नई दिल्ली में, पीएम मोदी के द्वारा इसको एड्रेस किया गया। थीम इसकी थी transnational grid interconnections for one sun one world one grid. इस कॉन्फ्रेंस को हेड किसके द्वारा किया गया? Power grid corporation of India limited के द्वारा। पावर ग्रिड है जिसको शॉर्ट में कहते हैं, ये एक महारत्ना कंपनी है under the ministry of power. India will soon open embassy in which country? तो इंडिया ने अभी कहा है कि रिसेंटली भारत एक एम्बेसी ओपन करने वाला है, कौन सी कंट्री में? तिमोर लेस्ते में।
ASEAN India summit recently देखने को मिली इंडोनेशिया में, तो उसी को को चेयर करते हुए पीएम मोदी ने इसको अनाउंस किया है। तिमोर लेस्ते, इसने आसियान को 2022 में ज्वाइन किया एज एन ऑब्जर्वर, ठीक है। और ऑब्जर्वर, किसी भी ग्रुप का ऑब्जर्वर बनने की प्रोसेस, मतलब ऑब्जर्वर क्यों बना जाता है, अगर फुल टाइम मेंबर बनना है तो उसके लिए पहले ऑब्जर्वर स्टेटस लेना पड़ता है, ठीक है, ऑब्जर्वर मेंबर बनना पड़ता है। तो तिमोर लेस्टे जो है 2022 में बना था आसियान का एक ऑब्जर्वर मेंबर। अब आगे जाके वो बन जाएगा फुल टाइम मेंबर भी। तो हम यहाँ पर अपनी एम्बेसी ओपन करने वाले हैं। MQ-9B Predator drone that was in news recently was developed by which country? इसको यूएसए के द्वारा डेवलप किया गया है। अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, यूएसए ने डेवलप किया है और रिमोटली कंट्रोल ये हो सकता है, ठीक है। अब लास्ट में क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, विच स्टेट लॉन्च द मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना? असम, ओडिशा, एमपी या फिर यूपी? आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद।